आमिताब बच्चन स्टारर सूपर हिट फिल्म कुली को आपने जरूर देखा होगा और फिल्मों के गानों को भी सुना होगा लेकिन इस वीडियो में मैं आपको उस फिल्म के एक गाने को सुनाने जा रही हूँ जो कि फिल्म में रखा ही नहीं गया इस वीडियो में मैं आपकी दोस्त और होस्त थी उस गाने के बारे में आपको जानकारी देने जा रही हूँ वीडियो में आपको वो गाना सुनाया भी जाएगा और गाने को क्यों हटाया गया इसके बारे में भी बताया जाएगा तो आप बने रहिए हमारे साथ दोस्तों साल 1983 में रिलीज हुई अमिताब बच्चन की फिल्म कुली के निर्मार के दोरान सेट पर अमिताब बच्चन के साथ बड़ा हाथसा हुआ था जिससे उनकी जान पर बनाई थी इस हाथसे के बाद फिल्म की कहानी में काफी परिवर्तन हुआ था और एक बहतरीन गीत को हचा दिया गया था फिल्म में कुल साथ गाने सुनने को मिलते हैं लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि पहले फिल्म में कुल आर्च गाने रखे गए थे लेकिन एक गाने को अमिताब बचन के साथ हुए हाथ से के बाद धटा दिया गया था फिल्म के सेट पर फाइट सीन के दौरान 26 जुलाई 1982 को पुनीत इस्सर ने अमिताब बचन को जो घूंसा मारा था वो अमिताब बचन के पेट पर लगा था जिससे वो स्टील की मेट से टकरा गए थे इससे उनके पेट में गहरी चोट आई थी और बड़ी मशक्कत के बाद उनकी जान बचाई जा सकी थी पहले कुली फिल्म के क्लाइनाक्स में अमिताब बच्चन को मरना था और इसी सिचुएशन के लिए सारी दुनिया का बोज हम उठाते हैं का सैड वर्जन रिकॉर्ड किया गया था इसका संगीत दिया था लक्ष्मी कांथ प्यारे लाल ने, गाने के बोल लिखे थे अनंद बक्षी ने और इस गीत को गाया था शबीर कुमार ने तो आखिर क्यों इस गाने को हचाया गया? जैसा कि हमने बताया था कि अमिताब बच्छन के किरदार को फिल्म की कहानी के अंत में मरना था, लेकिन फिल्म के निर्माताओं के द्वारा ये तै किया गया कि असल जीवन में वो मौत के मूँ से निकल कर आए हैं, इसलिए फिल्म के जरिये शबीर कुमार की आवाज में जो गीत रिकॉर्ड किया गया था, उसे फिल्म आया नहीं जा सका, हाला कि ये गीत बहुत ही इमोशनल है. अगर अमिताब बचन को चोट नहीं लगी होती और फिल्म की मूल योजना के अनिसार इस गाने को फिल्म में रखा जाता तो देखने वालों की आखों में आस्वाए बिना नहीं रह सकते थे. लेकिन कुली फिल्म के क्लाइमाक्स में बदलाव किया गया जिसके कारण ये गाना लोगों के सामने नहीं आ पाया. दोस्तों क्या आपने ये गाना पहले सुना था? क्या आपको ये गाना अच्छा लगा? कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं. अगली वीडियो में न फिर फिल्मों, गीतों और फिल्मी हस्तियों के बारे में जानी अनजानी जानकारिया लेकर हाजर हो जाओंगी. तब तक के लिए अच्छा अच्छा अच्छा.